Hello friends, welcome to my channel I am Prashansa. आज हम कुछ इंपॉर्टेंट chemical रिएक्शंस पढ़ेंगे और उनके इंडिकेशंस पढ़ेंगे। Chemical reaction is often accompanied by external indication और कैरेक्टरिस्टिक। chemical रिएक्शंस अकम्पनी करता है इंडिकेशंस और कैरेक्टरिस्टिक्स को। इंडिकेशंस या कैरेक्टरिस्टिक अकम्पनी करते हैं chemical reaction को, मतलब ये इक्वली मतलब प्रोपोर्शनल है एक दूसरे से, एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। पहला chemical reaction जाता है चेंज ऑफ कलर को। कुछ chemical reaction को अगर हम हीट करते हैं तो उनके जो कलर फॉर्म है वो चेंज हो जाते हैं। जैसे कॉपर नाइट्रेट, कॉपर नाइट्रेट का फॉर्मूला क्या है? Two C O N O three whole twice. ये है कॉपर नाइट्रेट का फॉर्मूला। अगर हम कॉपर नाइट्रेट को हीट करते हैं तो कॉपर नाइट्रेट ब्रेक हो जाता है, copper oxide plus nitrite, nitrate plus oxygen, ये सब में ये कॉपर नाइट्रेट ब्रेक हो जाता है। हमको एक बैलेंस कर दिया गया है टू, टू और फोर लगा के। जब ये ब्रेक हो जाता है हीट करने के बाद तो कलर में चेंजेस आ जाते हैं। कॉपर नाइट्रेट जो पहले था एन ओ थ्री वो ब्लू कलर का था और कॉपर ऑक्साइड, कॉपर ऑक्साइड जो है वो बन गया ब्लैक कलर का। ये कलर में चेंजेस आ गए। दूसरा reaction देखते हैं चेंज ऑफ कलर में, वो है लेड नाइट्रेट। लेड नाइट्रेट का formula two P B N O three whole twice. जब हम लेड नाइट्रेट को हीट करेंगे तो हमारा क्या में ब्रेक डाउन हो जाएगा, lead oxide plus nitrite plus oxygen. ये हमारा फॉर्मूला में ब्रेक डाउन हो जाएगा। उसमें जो लेड नाइट्रेट है, लेड नाइट्रेट ये रहा, वो वाइट कलर का था, अब वो लिथार्ज में चेंज हो जाएगा। लिथार्ज कौन सा कलर का हो जाएगा? येलो कलर का हो जाएगा। लेड ऑक्साइड को लिथार्ज भी बोला जाता है, लिथार्ज येलो कलर का हो जाएगा। दूसरा reaction और इंडिकेशन आ जाता है एवोल्यूशन ऑफ गैस। अभी हमने कलर चेंजेस पे पढ़े, अब हम पढ़ेंगे कि reaction होने पे कौन सा गैस रिलीज होता है। तो reaction करेंगे हम sodium sulphite with dilute sulphuric acid. Sodium sulphite N A two S O three को हम डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, डाइल्यूट मतलब कोई भी जो हम लोग डाइल्यूट डिविजिबल हो वो हम लोग अच्छे से उसको डिजोल्व कर सकते हैं। और सल्फ्यूरिक एसिड अपना एच टू एस ओ फोर, ये डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड है। सोडियम सल्फाइट और डाइसल्फर, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड को हम प्लस करते हैं, उसमें जो reaction होता है उसमें हमको निकलता है N A two S O four plus water plus sodium, ये हमारा निकल जाता है एस ओ टू। तो ये करने के बाद कौन सा गैस रिलीज होता है? Sulphur dioxide. S O two क्या है? गैस है जो रिलीज हुआ है सोडियम सल्फाइट और डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड को रिएक्ट करवाने से। S O two sulphur dioxide gas release हुआ है।
Calcium carbonate with dilute hydrochloric acid. Dilute क्या होता है? जो भी हम अच्छे से डिजोल्व कर सकते हैं। हाइड्रोक्लोरिक एसिड को हम कैल्शियम कार्बोनेट में डिजोल्व कर सकते हैं। C A C O three plus H two H C L जो हम ब्रेक करेंगे, रिएक्ट करेंगे तो हमें मिलेगा calcium chloride plus water plus carbon dioxide. तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड एक गैस है और वो रिलीज हो चुका है रिएक्ट करने पे, तो गैस कौन सा इन्वॉल्व हुआ है? Carbon dioxide. एग्जाम में आपको ऐसे क्वेश्चंस नहीं आएंगे कि calcium carbonate with hydrochloric acid में कौन सा गैस मिलेगा। आपसे पूछा जाएगा कि कौन से डाइल्यूट एसिड में अगर हम कैल्शियम क्लोराइड को करेंगे तो कौन सा हमें गैस इन्वॉल्व मिलेगा। ट्रिकी क्वेश्चंस आएंगे तो फॉर्मूला एकदम अच्छे से याद करना रहेगा। Ammonium chloride with calcium hydroxide, ये रहा अमोनियम क्लोराइड NH4Cl और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड CaSOH2। इसको अगर हम रिएक्ट कराते हैं तो calcium chloride plus water plus ammonia, ammonium नहीं है, ये है ammonia, N H four A N H ammonia रहता, अमोनियम रहता है, एन एच थ्री रहता है ammonia. Ammonium chloride plus calcium hydroxide को अगर हम करते हैं तो reaction मिलता है हमको calcium chloride plus water plus ammonia. Ammonia एक गैस है जो इन्वॉल्व हो चुका है। अब नेक्स्ट है formation of precipitate. Precipitate formation होता है जब हम कुछ रिएक्शंस को रिएक्ट करवाते हैं, जैसा है lead nitrate with sodium chloride. Lead nitrate है P B N O three whole twice और सोडियम क्लोराइड है टू एन ए सी एल। अगर हम इसको रिएक्ट करवाते हैं तो एक ब्रेकडाउन होता है और फिर एक प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन होता है। प्रेसिपिटेट क्या होता है? इनसॉल्युबल फॉर्मेशन जो chemical reaction से निकलता है। कोई भी इनसॉल्युबल चीज जो केमिकल को, केमिकल को रिएक्ट करने के बाद निकलती है उसको प्रेसिपिटेट बोलते हैं। हम लेड नाइट्रेट को करेंगे तो क्या मिलेगा? N A N O three plus, plus lead chloride. जो प्रेसिपिटेट कौन सा फॉर्म हुआ है? लेड क्लोराइड प्रेसिपिटेट फॉर्म हुआ है। क्या है प्रेसिपिटेट का colour? White precipitate. Lead chloride क्या होता है? व्हाइट प्रेसिपिटेट होता है। जब हम लेड नाइट्रेट और सोडियम क्लोराइड को रिएक्ट करवाएंगे तब। फिर दूसरा reaction आ जाता है प्रेसिपिटेट का, कॉपर टू सल्फेट, मतलब copper S S O C O S O four went with sodium hydroxide N A O H. ये है copper sulphate plus sodium hydroxide को रिएक्ट करने के बाद हमें मिलता है sodium sulphate plus copper hydroxide. Copper hydroxide एक प्रेसिपिटेट है जिसका कलर है पेल ब्लू। वो कब फॉर्म होता है? वो तब फॉर्म होता है जब हम कॉपर सल्फेट और सोडियम हाइड्रोक्साइड को रिएक्ट कराते हैं तब।
दूसरा आ जाता है एंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक reaction. एंडोथर्मिक reaction मतलब वो हीट को, एक्सोथर्मिक reaction मतलब वो हीट को बाहर निकाल रहा है, और एंडोथर्मिक मतलब वो हीट को अब्जॉर्ब कर रहा है। एंडोथर्मिक reaction हम करते हैं तो plus triangle, triangle heat energy को करता है। हाँ, हम हीट एनर्जी को प्लस हीट एनर्जी करते हैं। इवोल्यूशन कर रहा है, वो निकाला जा रहा है, एक्सो मतलब exit, absorption of heat energy endothermic, entry endo ऐसे रहेगा। माइनस, हम जब एब्जॉर्प्शन करेगा तब माइनस का साइन डालना है, और जब बाहर निकालेगा तब प्लस का साइन, टोटल अपोजिट करना है। तो नाइट्रोजन प्लस हाइड्रोजन को रिएक्ट कराएँगे तो ये रिवर्सिबल reaction होते हैं, और nitrogen plus oxygen plus hydrogen सब रिवर्सिबल reaction होते हैं। अगर हम N two plus three H two को हम रिएक्ट कराएँगे तो हमें मिलेगा टू एन एच थ्री, ये हीट मिलेगा। हीट को वो एवोल्यूट कर रहा है, मतलब बाहर निकाल रहा है। और जब हम नाइट्रोजन प्लस ऑक्सीजन को करेंगे तब ये हीट को ऑब्जॉर्व कर रहा है, तो जब बाहर निकालेगा तो बोलेंगे एक्सोथर्मिक, जब अंदर डालेगा तो बोलेंगे एंडोथर्मिक। आई होप मैंने मुझे पढ़ाया है आपको समझ में आ गया है। तो भी कोई डाउट है तो मुझे कमेंट करके पूछना, और मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना, और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। Thank you, bye.